स्ट्रगल तो हमारा उस वक्ती शुरू हो जाता है जब शरीर छोटा और स्कूल का बैग दिखने में कुछ से बड़ा हो जाता है वो छोटी सी उमर में ना अमीरी पता होती है ना गरीबी और बड़े होने के बाद पता चला जब जिम्मेदारिया आईं तो कांदे पर एक छोटा सा बैग और पता चला की साला अपूनी गरीब है पर सारे अमीरो वाले शौक पाल रखे हैं ख्वाइशे पूरी करने के लिए उसे पता नहीं था आगे खाने बहुत दख्ये हैं मिडल ग्लास लड़का खतम करेगा सुबा जो लिखना शुरू किया उसने कल की शाम से अगर तुम भी गुजरे हो ऐसे ही मकाम से तो तुम भी मेरे जैसे लड़के हो एक आम से दुनिया में वो आने वाला नजादा धूम धाम से उसकी प्यारे बाबा बैठे नजरे सासे थाम के आवाज आई थी रोने की हुई खबरती होने की चोटी सी आखनाख छोटे उसके गाल थे नननाता परिष्टा और सुनेरे उसके बाल थे बाबा अम्मा आखे नम पुकारे बिना नाम के बड़ा होके नाम करे बाबा बोले शान से नर्स ने कहा खिलाओ ये लो अपना बेटा तुम बाबा देख कर हो रहे थे एक जम से गुम अफला थून बाटे यारों में कुछ बर्फिया बदाम के बाबा इतने खुश्टे जैसे मुझे जीता हो इनाम में मुझे जीता हो इनाम में बोल चाल करने लगा नमस्ते सलाम वो दुनिया की चीजों से करने लगा कलाम वो सिद्धी बहुत बचपन से और कितना था वो बेसबर बदलने वाली थी कुछ साल में उसकी जिन्दगी दुनिया से करने लगेगा आगे चल कर बंदगी देखते ही देखते पास साल वो गुजर गए बाबा तुम की दर गए, बाबा तुम की दर गए अम्मा बोले रोते नहीं बेटा थोड़ा तो सुन बाबा काम पर गए नहीं हुए कहीं वो गुम पास साल का होते ही करने लगा था वो सबर अब आगे क्या होगा ना इसकी थी उससे खबर रह गया था केले उसे सूना लगे है गर आवाज आई कुछ बचों की कुछ जीकू उसके कानों में आवाज की तरफ खिचा बचों में सजने लगा दोस्त किसे कहते हैं वो तब समझने लगा दीरे दीरे उनके साथ वो भी बदलने लगा दोस्त जहां चले वो भी साथ चलने लगा गलत क्या सहीना जानते करने लगा सीखने सिखाने में कुछ गालिया भी सीग गया घर पहुचते बाबा मारे आसूओं में भीग गया अम्मा चुपकर आये बोले इतना कौन मारता बाबा बोले जोर से नतीज़ा तेरे प्यार और दुलार का पीट पर छपे थे उसके वो पट्टे के निशान थे पैसे देते बाबा कहते मुझे शेर बेटा शान से मुझे शेर बेटा शान से अब मुलाकात होने वाली थी उसकी वो खास से जो दूर कभी था ही नहीं आज देखेगा उसे वो पास से वो बचपना तो बीता उसे लगता वो अमीर था अमीरो वाला बचपन छोड़ आईने में खुपको वो अब दिख रहा गरीब था बचपन छूट रहा था पीछे इस वक्त वो जवानी के करीब था अकलाई तो सोचा के बचपन का वो बस था उसका ना हभीब था महल जो सोचता था उसका घर है वो जो पड़ा जब देखा वही उसका नसीब था कॉलेज में और आखरी वो साल था साल तो अच्छा गुजुरा लगने लगा कमाल था किसी लड़की के पीछे हो रहा बवाल था अब हुआ आठरा साल का बदला सब तरीका उसने रंग ढंग चाल का नंबर तो कम आये शाड़ा ना पड़ा इस बार था वो जो बच्छन में हलाल अब सुना उसका गाल था बाबा केहे पढ़ाओंगा न सोचा गर का बुरा हाल पैसे भरने जादा वहां टेंशन में बाबा बेहाल कमा कर भी कित तक माते अमाने रखा रासा आते थे जो पैसे जरूरतों में खतम हुए महीने से पहले खतम वो पैसे देखकर हम सक्त से नरम हुए अब जलती हुई धूप में हम भी देखो गरम हुए जो खायशे थी उसकी वो तो उसने कार थी वो नौकरी पकर के उसने जिम्मेदारी फार दी काम पर रहकर अपनी नवा भी डाड़ दी पढ़ा लिखाए कि जिंदगी भाई बैनों के लिए मार दी अब पैसे कमाने लगा समझ आया कि खुशी नहीं मिलती है पैसो से और जिनदगी मिली जो है वो भी साला उधार की पैसे आये जेब में उड़ाए दोस्त यार में दुनिया की चीजों में वो सीधा लड़का गुम गया आजमाईश के लिए खुदा सिता वो चुन गया जलते हुए दोस्तों में साथ वो भी भुन गया कबर का फंदफन की बातों से रहे अंजान वो नमाज ना अता करे बन रहाता हैवान वो ठक कर दुनिया में ठैरा वो ठक कान से सपने सजाए उसने शीशे के मकान के दोस्ते जिनके साथ रहता माली पथर की दुकान के यह समलता डलता खलता जलता चलता दुनिया की इस भीड में शकल अकल पलक फलक पे बहेगा एक दिन आसमा की जील में दोस्ती दुनिया दारी क्या सचाही पता चली पैसो की करी यारों के आगे ढिल में सब की परेशानी अब सब को लगती है एक घर धाम सब के अलग सब खुद के लिए है नेक इंसान वो है जात से इंसान या धरम उसका खुद को जुटे लाए इस बात से ये कहानी तुमारी लग रही तुमें क्या तुम भी गुजरे ऐसे मकाम से मिडल ग्लास लड़का खतम करेगा सुबा जो लिखना शुरू किया उसने कल की शाम से अमा हमारे रहते दिन बर गर के काम में बाबा लोटते अंदेरे में तो कभी शाम में कि अधकुमार्य कन्या काम में